दोस्तों 2022 ये कैलेंडर ईयर का पहला क्वार्टर ख़त्म हो चुका है और ये पहले क्वार्टर के अंदर निफ्टी ने आपको 0.63 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने 11.23 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। एचडीएफसी बैंक ने minus zero point six one percent का निगेटिव रिटर्न दिया है। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी कि टीसीएस ने 0.02 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। इन्फोसिस ने एक परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। आईसीआईसीआई बैंक ने 1.35 परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट ने आप देख सकते हो 4.5 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर जो कि एक एफएमसीजी कंपनी है, उसने माइनस तेरह पॉइंट बाईस परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। उसी तरह से आप ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ को भी देख सकते हो, ये स्टॉक ने माइनस ग्यारह पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। तो आप देख सकते हो निफ्टी के ये महत्वपूर्ण स्टॉक्स जिनका निफ्टी के अंदर बहुत ज़्यादा वेटेज है, उन्होंने आपको ये क्वार्टर के अंदर कैसा रिटर्न दिया है। निफ्टी को और इन स्टॉक्स को आउट परफॉर्म किया है आईटीसी के शेयर ने। आईटीसी ने ये क्वार्टर के अंदर आपको 15 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। आप सोचोगे अगर एक क्वार्टर के अंदर आईटीसी इन स्टॉक्स को और निफ्टी को आउट परफॉर्म करता है तो क्या बड़ी बात हो गई, क्योंकि कई सालों से तो आईटीसी इन सब को अंडर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन ये क्वार्टर के अंदर जो ये आउट परफॉर्मेंस आई है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलो अब ये वीडियो से पता करने की कोशिश करते हैं कि आउट परफॉर्मेंस क्यों महत्वपूर्ण है और हमें क्यों लग रहा है कि आईटीसी आने वाले सालों में एक हज़ार रुपये तक भी ऊपर जा सकता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि यह जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आईटीसी के स्टॉक प्राइस के अंदर जो ये कम समय में बहुत ही अच्छा उछाल आया है और उस वजह से हम आपको वीडियो बनाकर आईटीसी का टारगेट एक हज़ार रुपये का बता रहे हैं, तो हम आपको बताना चाहेंगे कि हमने 24 सितंबर 2021 को भी वीडियो बनाया था और ये वीडियो के अंदर भी हमने आपको आईटीसी का टारगेट एक हज़ार रुपये का दिया था। चलो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत में आईटीसी के थोड़े बिजनेस के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये बिजनेस के अंदर क्या चेंजेस आ रहे हैं वो भी समझना ज़रूरी है। हम ये वीडियो के अंदर ज़्यादा फंडामेंटल्स के अंदर नहीं जा रहे हैं। जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हो आईटीसी के एग्री बिजनेस के अंदर पिछले क्वार्टर में 100% की ग्रोथ हुई है।
आईटीसी के ये एग्री बिजनेस के अंदर वीट, राइस, स्पाइसेस, टोबैको और कॉफ़ी जैसे प्रोडक्ट्स आते हैं। आप देख सकते हो वीट की कीमतें जो 2015 से 2021 की शुरुआत तक एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट हो रही थी, 2021 के बाद से ऊपर जा रही है। उसी तरह से आप कॉफ़ी की कीमतों को भी देख सकते हो, 2015 से 2021 तक जो कॉफ़ी की कीमतें एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट हुई, अभी 2021 के बाद ये ऊपर जाना शुरू कर रही है। उसी तरह से आप राइस की कीमतों को भी देख सकते हो, राइस की कीमतें भी 2015 से एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट हो रही थी। 2020 में इन्होंने ब्रेकआउट दिया था, लेकिन कोरोना के समय ये फिर से एक बार नीचे आई और फिर से एक बार ये ऊपर जाना अभी चालू कर रही है। उसी तरह से आप स्पाइसेस की कीमतों को भी देख सकते हो। कोरोना पेंडेमिक से पहले और कोरोना पेंडेमिक के बाद की दोनों कीमतें आपके सामने हैं और आप देख सकते हो कोरोना पेंडेमिक के बाद इन कीमतों के अंदर कितना बड़ा उछाल आया है। तो एग्री कमोडिटी के प्राइजेस के अंदर जो ये उछाल आया है उसका फ़ायदा आईटीसी को एग्री बिजनेस में ज़रूर होगा। आईटीसी का सबसे महत्वपूर्ण बिजनेस जिससे आईटीसी का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है वो है सिगरेट बिजनेस। आप देख सकते हो ये क्वार्टर के अंदर आईटीसी के सिगरेट बिजनेस ने भी बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है और ये ऐसा बिजनेस है दोस्तों जो कभी ख़त्म नहीं होगा। और हम ये इसीलिए कह रहे हैं कि आपने कोरोना पेंडेमिक के समय तो देखा ही होगा, जब सब कंट्रीज़ लॉकडाउन में थी, लोगों के जॉब्स जा रहे थे, उसी तरह से लोग ये बीमारी से परेशान थे, लेकिन फिर भी सिगरेट बिजनेस के अंदर कोई भी बड़ी गिरावट नहीं आई और जैसे ही लॉकडाउन ओपन हुए ये सिगरेट बिजनेस फिर से एक बार पुराने लेवल्स पर आ गए। और अब तो कोई भी लॉकडाउन नहीं है, उसी तरह से ये कोरोना पेंडेमिक भी ख़त्म होने को है। तो यहाँ से सिगरेट की बिक्री बढ़ने ही वाली है और सिगरेट बिजनेस में आने वाले समय में आईटीसी को अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। आईटीसी होटल बिजनेस के अंदर भी इन्वेस्टेड है और इंडिया की पांचवी बड़ी होटल चेन चलाते हैं। जैसे कि आप सबको पता है, कोरोना पेंडेमिक के अंदर लॉकडाउन की वजह से होटल बिजनेस के अंदर बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया था, लेकिन अभी लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, उसी तरह से कोरोना पेंडेमिक भी ख़त्म होने को है और होटल बिजनेस फिर से एक बार तेज़ी से ऊपर आ रहे हैं और ये आईटीसी को आने वाले समय में बेनिफिट ज़रूर देगा। अगर हम होटल सेक्टर्स के शेयर्स को देखते हैं, जैसे कि इंडियन होटल्स का शेयर, तो हमें पता चलता है कि ये शेयर के चार्ट के ऊपर 15 साल के बाद बड़ा ब्रेकआउट आया है, जो हमें बताता है कि आने वाले समय में होटल सेक्टर का आउटलुक बहुत ही अच्छा हो सकता है। आईटीसी पेपर बोर्ड, पेपर और पैकेजिंग सेगमेंट के अंदर भी काम करता है और आप देख सकते हो ये सेगमेंट के अंदर उनकी ग्रोथ 38.5% है ईयर ऑन ईयर। अगर हम पेपर सेगमेंट का स्टॉक को देखते हैं, जैसे कि जेके पेपर, तो आप देख सकते हो 2021 में ही इसने उसके पुराने हाई को तोड़ा और अभी ये बहुत ही ऊपर जा रहा है, जो बताता है कि आने वाले समय में पेपर की डिमांड बहुत बढ़ने वाली है।
तो जैसे कि हमने देखा आईटीसी का एग्रीकल्चर, सिगरेट, होटल और पेपर बिजनेस आने वाले समय में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और इन सब बिजनेसेस में एक डार्क हॉर्स बिजनेस भी है जो है आईटीसी इन्फोटेक, यानी कि ये एक IT company है। आप देख सकते हो 2020 के अंदर ये कंपनी का प्रॉफिट 210 करोड़ के पास था, तो 2021 में 450 करोड़ हो गया, यानी कि पिछले एक साल के अंदर आईटीसी के ये IT business के अंदर प्रॉफिट डबल हो चुका है। तो ये हो गए वो बिजनेसेस जो आने वाले सालों में आईटीसी की प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज करेंगे। लेकिन आईटीसी का सबसे बड़ा दूसरा रेवेन्यू आता है एफएमसीजी बिजनेस से और अभी कमोडिटी साइकिल चल रहा है। हमें लगता है आईटीसी के एफएमसीजी बिजनेस के ऊपर इसका थोड़ा बहुत तो इम्पैक्ट ज़रूर आएगा। लेकिन जैसे कि हमने देखा कि दूसरे बिजनेसेस बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और एफएमसीजी बिजनेस के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं आएगा कि उस वजह से आईटीसी की प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा गिर जाएगी। तो चलो अब पता करने की कोशिश करते हैं कि आईटीसी के फंडामेंटल्स के अंदर जो ये इम्प्रूवमेंट्स आ रहे हैं, क्या वो आईटीसी के चार्ट के ऊपर भी दिख रहे हैं। अभी जो आप वीडियो में देख रहे हो वो आईटीसी का डेली का चार्ट है। आईटीसी के डेली के चार्ट के ऊपर आईटीसी एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा था। इससे आईटीसी ने ब्रेकआउट दिया है और आईटीसी अभी इसके ऊपर ही है। उसी तरह से आईटीसी उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के ऊपर काम कर रहा है। अगर हम डेली से वीकली चार्ट पर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि आईटीसी उसके वीकली चार्ट के ऊपर भी उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के ऊपर ही काम कर रहा है। आईटीसी के वीकली चार्ट के ऊपर 20, 50 और 100 वीक का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 200 वीक के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे 2003 के बाद पहली बार गए हैं। आप देख सकते हो 2003 में जब आईटीसी के वीकली चार्ट के ऊपर उसके 20, 50 और 100 वीक के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस 200 वीक के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे चले गए थे और जब ये फिर से एक बार इसके ऊपर आए थे उसके बाद आईटीसी में किस तरह की बड़ी रैली बनी थी। आईटीसी के मंथली चार्ट के ऊपर भी आप देख सकते हो आईटीसी उसके सभी महत्वपूर्ण एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर आ चुका है। उसी तरह से आप देख सकते हो आईटीसी ने उसका प्री कोविड हाइज को भी तोड़ा है और मार्च 2022 के अंदर ये इसके ऊपर बंद हुआ है। यहीं पर आईटीसी को कई बार रेजिस्टेंस फेस हुआ था तो आईटीसी ने एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट उसके मंथली चार्ट के ऊपर दिया है और ये ब्रेकआउट को वॉल्यूम्स भी सपोर्ट करते हैं। उसी तरह से आप देख सकते हो 2000 से जो फॉलिंग ट्रेंड लाइन आईटीसी के लिए कंटिन्यूअसली रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, ये मार्च 2022 में आईटीसी ने वो फॉलिंग ट्रेंड लाइन को भी तोड़ा है और इससे भी ब्रेकआउट दिया है। आईटीसी उसके मंथली चार्ट के ऊपर उन्नीस के बाद आप देख सकते हो एक राइजिंग चैनल के अंदर काम कर रहा है। ये राइजिंग चैनल के अंदर कंसोलिडेशन के बाद आईटीसी जब भी फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट देता है तो आईटीसी के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बन सकती है। आप देख सकते हो उन्नीस सौ छियानवे में जब आईटीसी ने ये फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया तो आईटीसी के अंदर 280 परसेंट की एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बनी। उसके बाद आप देख सकते हो आईटीसी ने फिर से एक बार ये राइजिंग चैनल के अंदर 2003 में फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया और उसके बाद आईटीसी के अंदर 345 परसेंट की तेज़ी बनी। 2009 के अंदर फिर से एक बार आप देख सकते हो आईटीसी ने एक हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया और उसके बाद आईटीसी के अंदर 377 परसेंट की तेज़ी बनी। और फिर से एक बार आप देख सकते हो यही राइजिंग चैनल के अंदर आईटीसी ने फिर से एक बार एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया है और ये इसके ऊपर बंद हुआ है। तो आने वाले सालों में पूरे पूरे चांसेस है कि आईटीसी यहाँ से एक हज़ार रुपये तक भी ऊपर जा सकता है। दोस्तों, आपने पिछले तीन बार देखा है कि आईटीसी ने जब भी फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया है तो आईटीसी कम से कम 300 परसेंट तो ऊपर गया ही है। तो दोस्तों, ये वीडियो का सारांश ये है कि जैसे कि हमने वीडियो के अंदर देखा कि आईटीसी के बिजनेसेस के अंदर बहुत ही अच्छी इम्प्रूवमेंट आ रही है और ये इम्प्रूवमेंट को मंथली चार्ट भी सपोर्ट कर रहा है। मंथली चार्ट के ऊपर आईटीसी ने हॉरिजॉन्टल और फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया है और हमने देखा है कि आईटीसी जब भी ये राइजिंग चैनल के अंदर फॉलिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट देता है तो उसके अंदर एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बनती है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.